तो छात्रों, आज के इस वीडियो में एट ग्रेड अभ्यास पुस्तिका वर्ष 2023 का नई पुस्तक कक्षा आठवीं अध्याय पाँच वर्ग और वर्गमूल का यहाँ पे संपूर्ण प्रश्नों के आपके सॉल्यूशन आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं। देखिए आपको पुस्तक जो है यहाँ पे लगभग सभी को आपको विद्यालय पर मिल गया होगा। तो यहाँ पे इस प्रकार से देखिए आपको पुस्तक है अध्याय पाँचवा। तो चलिए इस वीडियो के आपके देखिए सभी आपके क्वेश्चन के आंसर देखते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप, सबसे पहले आपका यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है। तो लिखा क्या है, जब कोई संख्या स्वयं से गुणा होती है तो गुणनफल एक पूर्ण वर्ग होता है। ठीक है, मतलब इसका क्या कहना हुआ कि जब हम क्या करेंगे, स्वयं से गुणा करेंगे किसी संख्या का, तो आपका जैसे पाँच गुणे पाँच, तो पाँच का वर्ग आपका पच्चीस होता है। ठीक है, और यहाँ पे जो आपका पाँच का वर्ग है आपका पच्चीस एक पूर्ण संख्या है। इसी प्रकार देखिए चार का चार करेंगे तो आपका सोलह आएगा, तीन का तीन से करेंगे तो आपका देखिए नौ आएगा। तो आपका देखिए यहाँ से आपकी क्वेश्चन प्रश्नों को पढ़कर दिए गए विकल्पों में आपको सही उत्तर चुनकर उसमें आपके सामने घेरा लगाना है। ठीक है, तो देखिए आपको सिंपल सी बात है, चार और छः हो तो उसका वर्ग एक संख्या की इकाई अंक क्या होगा। तो जब आपका चार का पूछा है तो चार का वर्ग करेंगे, चार चौको सोलह हो जाएगा, छः का वर्ग करेंगे तो छत्तीस हो जाएगा। अब यहाँ पे पूछा गया है कि भाई उनका इकाई अंक क्या होगा, तो आप जानते हैं देखिए दोनों में आपका इकाई अंक छः है, तो आपको आंसर बी लगा देना छः, और यहाँ पे आपको बी नंबर पर गोल घेरा भी लगा देना है। ठीक है, इसके बाद देखिए सेकेंड क्वेश्चन, पूर्ण वर्ग संख्याओं के अंत में शून्यों की संख्या होगी, तो आपको इसमें सम संख्या होगा, विषम संख्या, या फिर आपका सम या विषम, या फिर सिर्फ आपका आभास संख्या। तो जब देखिए पूर्ण संख्याओं में अंत में शून्य होगा तो सीधी सी बात है क्या वो क्या होगा, आपका सम संख्या होगा। तो आंसर आप यहाँ पे सम संख्या लगा दीजिएगा, और देखिए आपका ए नंबर सही है तो आप एक सामने आपको गोला लगा देना है। ठीक है, तो यहाँ पे आप एक सामने गोला लगा दीजिए। क्वेश्चन देखिए तीसरा, किसी छः सेंटीमीटर भुजा वाले वर्ग का क्षेत्रफल, तो आपका भुजा वाले तो छः गुणे छः करेंगे तो छत्तीस आएगा, तो छत्तीस वर्ग सेंटीमीटर हो जाएगा। बारह का वर्ग करेंगे तो बारह गुणे बारह करेंगे तो बारह बारह एक सौ चौवालीस आएगा। तो यहाँ पे आपको एक सौ चौवालीस यानी डी नंबर में आपको गोल घेरा लगा देना है, तो लगा दीजिए डी नंबर पर। और इसके बाद देखिए एक सौ उनहत्तर का वर्गमूल पूछा है, तो एक सौ उनहत्तर किसका होता है, तेरह गुणे तेरह होता है, यानी तेरह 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 का आप तेरह से गुणा कर दीजिए, आपका एक सौ उनहत्तर आएगा, यानी डी नंबर करेक्ट आंसर है। तो आपको डी में गोल घेरा लगाना है। और इसके बाद देखिए नीचे दिए गए प्रश्नों को आपको देखिए आगे हल करना है। तो क्वेश्चन देख सकते हैं, वर्ग ज्ञात करना है, चौवालीस का वर्ग। तो देखिए आपको यहाँ पे सर्वसम का लगा देना है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर लगाइएगा, और यहाँ पे आपको हल करना पड़ेगा तैंतालीस और चौबीस का। देखिए सबसे आप सर्वसम का लगा दीजिए, A square plus two A B plus B square, तो चौवालीस के यहाँ पे देखिए क्या करना पड़ेगा। तो इस प्रकार से आपको सिंपल तरीके से यहाँ पे हल करना है, कोई आपको यहाँ पे टेंशन नहीं लेना है। चौवालीस करेंगे, चालीस का आपका वर्ग हो जाएगा, क्योंकि आपका ए का मान आपका चालीस और बी का मान आपका दो आएगा। इसी प्रकार करेंगे हल तो पूरा आपका देखिए यहाँ पे आपको चौवालीस को आप लिख सकते हैं चालीस प्लस आपका चार, ठीक है। अब देखिए जब ए का मान आपका चालीस है तो बी का मान आपका चार होगा, तो उसी की जगह हम देखिए जहाँ पे आपका ए का आपका चालीस हो जाएगा तो चालीस का वर्ग हो जाएगा, है ना। इस प्रकार सर्वसमिका में आपको यहाँ पे सेम आपको रख कर ए का मान आपका यहाँ पे देखिए आपको रख देना है चालीस और आपका दो गुणे ए का मान आपका चालीस रखेंगे और बी का मान आपका चार रखेंगे, फिर प्लस आपका देखिए चार का आपका वर्ग, तो चालीस का वर्ग करेंगे सोलह सौ आएगा और चालीस दूनी आपका अस्सी गुणे चार करेंगे तीन सौ बीस आ जाएगा, है ना। तो देख लीजिए यहाँ पे आपका तीन सौ बीस आएगा, इसके बाद चार का आपका सोलह आ जाएगा, जोड़ दीजिए उन्नीस सौ छत्तीस यहाँ पे आपको आंसर मिलेगा सब जोड़ने पर। इसके बाद देखिए आपका यहाँ पे बी नंबर में आपका तैंतालीस का बार पूछा है, तो आप देखिए तैंतालीस को हम लिख सकते हैं
चालीस प्लस आपका तीन। तो इसी प्रकार देखिए आपका पहले ए का मान आपका चालीस तो आपका चालीस का वर्ग हो जाएगा और टू ए बी करेंगे इसे तो टू गुणे चालीस गुणे तीन और तीन का वर्ग तो सोलह सौ प्लस आपका दो सौ चालीस प्लस आपका यहाँ पे देखिए गुणा कर दीजिए चालीस दूनी अस्सी तिहाई दो सौ चालीस और तीन का वर्ग आपका नौ, जोड़ दीजिए अठारह सौ उनचास यहाँ पे आंसर आएगा। इसके बाद देखिए आपका यहाँ पे सी नंबर वाले का तो देखिए चौबीस लिखा है तो बीस प्लस आपका चार चौबीस हो जाएगा। अब आपका ए का वर्ग करेंगे तो बीस का वर्ग हो जाएगा और टू ए बी बीस गुणे आपका चार है ना, टू ए बी हो जाएगा। और इसी प्रकार आपका लास्ट में देखिए चार का आपका स्क्वायर यानी आपका सोलह हो जाएगा। तो आप सभी को जोड़िए बढ़िया, देखिए चार सौ प्लस एक सौ साठ प्लस आपका सोलह, तो यहाँ पे आपका आंसर चार सौ छिहत्तर आएगा। इसके बाद देखिए आपका यहाँ पे आता है नेक्स्ट क्वेश्चन, तो नेक्स्ट क्वेश्चन हम यहाँ पे देखने वाले हैं। चलिए सातवां पाइथागोरस का लिखिए जिसका एक सदस्य बारह हो। तो देखिए जिसका आपका एक सदस्य बारह होता है तो सिंपल सा पाँच बारह और तेरह उसका होता है। तो आप यहाँ पे कर सकते हैं सिंपल तरीके से। देखिए यहाँ पे पाँच बारह तेरह आपको जब करेंगे तो आपका यहाँ पे आपका जो एक जिसका बारह है तो एक सौ उनहत्तर का देखिए आपका यहाँ पे पच्चीस प्लस एक सौ चौवालीस आपको यहाँ पे आंसर लिखना है। इसके बाद देखिए सिंपल सी बात है पाँच बारह तेरह यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा। अब इसके बाद चलिए यहाँ पे आप लिख दीजिए पाँच बारह तेरह, नीचे वाला आप मत लिखिएगा। और आठवां क्वेश्चन लिखा है अभाज्य गुणनखंड विधि से संख्याओं के वर्गमूल ज्ञात कीजिए। तो बारह सौ छियानवे का आप निकालेंगे अभाज्य गुणनखंड के द्वारा। तो देखिए आपका यहाँ पे सभी आंसर आपका यहाँ पे इस प्रकार से करना पड़ेगा। बारह सौ छियानवे पहले आपका दो से भाग दीजिए छः सौ अड़तालीस आएगा। इसी प्रकार दो का भाग छः सौ अड़तालीस में करेंगे तो तीन सौ चौबीस आएगा। और तीन सौ चौबीस में आपका दो का भाग करेंगे तो आपका एक सौ बासठ, एक एक सौ बासठ में दो का भाग करेंगे इक्यासी, अब दो से कटेगा नहीं वो तो आपको तीन से काटना है तो सत्ताईस या इक्यासी हो जाएगा। और सत्ताईस को देखिए तीन से काटेंगे तो आपका नौ और तीन एक कम तीन हो जाएगा। तो इस प्रकार से आपको यहाँ पे सभी संख्या लिख देना है। उसी प्रकार देखिए यहाँ पे लिखेंगे तो आपका छत्तीस निकल कर आंसर आएगा। और देखिए ये आपका हुआ ना, जैसे आपका लिखा है दो गुणे दो गुणे आपका यहाँ पे जोड़ा बनता है, ठीक है। तो जोड़ा बनेगा तो आपका दो एक बाहर निकलेगा, इससे आपका दो और तीन गुणे तीन निकलेगा, तो दो दूनी चार और चार तीन बारह, बारह तीन छत्तीस। यहाँ पे आप गुणा करेंगे तो आपको आंसर निकल कर मिल जाएगा।
तो यहाँ पे आपको देखिए जब भी आपका वर्गमूल निकालना हो तो आपको जोड़े में लिखना होता है, दो का आपका एक बनता है तो यहाँ पे छत्तीस आंसर आएगा। उसी प्रकार दो सौ नवासी करेंगे तो सत्रह गुणे सत्रह आता है। अब इसका आपका एक निकलेगा बाहर जोड़े में से तो आपका सत्रह यहाँ पे आंसर आएगा। बस सिंपल सा आंसर यहाँ पे लिख दीजिए और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को दिल से लाइक कर दीजिए। इसके बाद देखिए घटाने की विधि से चौंसठ का वर्गमूल करना है, तो चौंसठ घटाने का मतलब क्या है, देखिए चौंसठ में एक घटाइए तो आपका तिरसठ आएगा। अब तिरसठ में देखिए आपको यहाँ पे फिर तीन घटाना है, फिर आपका यहाँ पे पाँच घटाना है, तो आप यहाँ पे जैसे ही घटाएंगे तो पचपन आपका यहाँ पे ये आंसर आया। इसी प्रकार पचपन में से देखिए सात घटाइए आपका, और यहाँ पे अड़तालीस में नौ घटाइए, उनतालीस में ग्यारह, तो यहाँ पे आपका सभी आंसर देखिए यहाँ पे आएगा। और इस प्रकार करने पर पूरा देखिए अट्ठाईस में तेरह घटाएंगे पंद्रह, और पंद्रह में से पंद्रह घटाएंगे तो यहाँ पे आपका देखिए जीरो, यानी आपका चौंसठ का वर्गमूल क्या हो जाएगा आपका आठ यहाँ पे आंसर आएगा। तो आपको यहाँ पे इस प्रकार से आपको आंसर करना पड़ेगा, ठीक है। तो कर लीजिएगा, क्योंकि देखिए आपको आठ बार घटाना पड़ा है, मतलब इसका वर्गमूल क्या है आपका आठ है। इसके बाद वह सबसे छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिससे 600 का भाग देने पर वह पूर्ण संख्या बन जाए। तो आपको यहाँ पे देखिए पहले वैसे ही करना पड़ेगा। आप यहाँ पे आप क्या करेंगे, 600 को आप जब करेंगे तो यहाँ पे दो गुणे दो, तीन गुणे पाँच गुणे पाँच निकलेगा। तो दोनों पक्षों में आपका देखिए छः का भाग करने के लिए बोला है, तो छः का भाग करेंगे 600 में छः का तो आपका यहाँ पे दस आएगा, है ना। तो आपका देखिए दस नहीं आएगा सौ आएगा, छः कम सौ, और इधर करेंगे तो आपका देखिए दो गुणे दो पाँच गुणे पाँच आएगा। तो यहाँ पे आप इस प्रकार से, क्योंकि आपका दो गुणे पाँच कट जाएगा, बाकी तो आपके सब बचेंगे संख्या, है ना। तो यहाँ पे कर दीजिएगा, पूरा आंसर जो आपको यहाँ पे निकल कर आंसर मिल जाएगा।
तो आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा, देखिए सौ आपका यहाँ पे अंडर रूट में आएगा, तो इसे आप करेंगे तो दो आपका इससे एक बाहर निकलेगा, एक पाँच निकलेगा, तो यानी आपका दस यहाँ पे आंसर आपको लिख देना है, ठीक है। तो दस का आपका देखिए आपको यहाँ पे करना पड़ेगा। इसके बाद भाग विधि द्वारा 625 का वर्गमूल ज्ञात करना है। तो आपका भाग विधि द्वारा देखिए आपको यहाँ पे इस प्रकार से आंसर लिखना होता है। पहले आप दो का क्या करेंगे, दो का दो से करेंगे तो चार आएगा, अब घटा देंगे तो आपका यहाँ पे दो नीचे आपका बच जाएगा, है ना। इस प्रकार आप इधर जोड़ना पड़ेगा आपको। तो देखिए छः लिखा है यहाँ पे चार, आप कर दीजिए, तो आपका माइनस करेंगे तो यहाँ पे आपका दो आ जाएगा, ठीक है। और आपका आगे का देखिए संख्या यहाँ पे आपका दो दो आपका चार हो जाएगा, और यहाँ पे आपका जो है नया संख्या आपका 225 आपको यहाँ पे उतार देना है। तो आपको क्या करना पड़ेगा, 225 आ जाएगा। आप देखिए पाँच गुणे पाँच करेंगे तो पैंतालीस गुणे आपका देखिए यहाँ पे आपका आ जाएगा 225 आ जाएगा, और कट भी जाएगा नहीं, 25 यहाँ पे आपका आंसर निकल कर आ रहा है, ठीक है। 625 का आपका क्या निकलेगा 25। तो आप इसे आंसर करिए। इसके बाद देखिए क्वेश्चन आपका बार बार आता है, वह सबसे छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिससे 200 को गुणा करने पर एक पूर्ण वर्ग बन जाए। तो ये क्वेश्चन बहुत सिंपल है। 200 को पहले आप गुणनखंड निकालिए, दो गुणे दो
दो गुणे पाँच गुणे पाँच आपका निकल कर आएगा। फिर दोनों पक्षों में क्या करेंगे, दो का आपका गुणा कर देंगे। तो जैसे करेंगे देखो दो सौ का गुणा आपका जब, जब क्या करेंगे, यहाँ पे आप देखिए यहाँ पे बन रहा है ना जुड़ा, तो आपको एक बच रहा है दो, तो यहाँ पे आपका जो बीच में आपका दो बच रहा है मतलब यही संख्या आपको जो है दोनों साइड गुणा करना पड़ेगा। तो आपका इधर चार सौ बनेगा और इधर देखिए कर देंगे तो आपका एक ज़्यादा हो जाएगा, तो आपका देखिए यहाँ पे जोड़ा भी बन गया आपका। तो आपको 400 को निकालेंगे तो यहाँ पे आपका निकल कर भी आ जाएगा। देखिए पूरा आपका एक वर्ग यहाँ पे आपका निकल कर आएगा, दो गुणे दो गुणे पाँच, ठीक। तो दो दूनी चार, चार पंचे बीस, तो आपका यहाँ पे देखिए आपका यहाँ पे इस प्रकार से आपको आंसर करना है। और इसके बाद क्वेश्चन देखिए तेरहवां नंबर, किसी वर्गाकार पार्क का क्षेत्रफल 625 वर्ग मीटर है, तो इस पार्क की एक किनारा ज्ञात करना है। तो देखिए आप यहाँ पे वर्ग का क्षेत्रफल भुजा गुणे भुजा होता है, तो आप जब इसे करेंगे तो पाँच का चार बार होगा, तो आपका देखिए पाँच गुणे पाँच यानी आपका पच्चीस निकल कर आएगा। तो पार्क की भुजा की जो आपका लंबाई है यहाँ पे आपका पच्चीस आंसर निकल कर आएगा। इसके बाद देखिए यहाँ पे आपका जो क्वेश्चन का आपका आता है क्वेश्चन चौदह नंबर का, एक माली पाँच सौ उनतीस पौधे ऐसे लगाना चाहता है जिससे प्रत्येक पंक्ति में उतने ही पौधे आएँ जितने की पंक्तियों में संख्या हो, तो पंक्तियों की संख्या और प्रत्येक पंक्ति में पौधों की संख्या ज्ञात करना है। तो आपका ये क्वेश्चन भी बिल्कुल सरल, देखिए पाँच सौ उनतीस का आप क्या करेंगे बराबर करेंगे तेईस गुणे तेईस आंसर आपका निकल कर आएगा, मतलब आपका तेईस पंक्तियों में ही आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे आपका पौधे होंगे। तो आप यहाँ पे इस प्रकार कर सकते हैं कि पाँच सौ उनतीस को तेईस गुणे तेईस आपका गुणनखंड यहाँ पे निकल कर आता है। अब वर्गमूल करेंगे उसका तो तेईस से आंसर आएगा, तो यहाँ पे इस प्रकार तेईस तेईस पौधे होंगे। क्वेश्चन देखिए पंद्रहवा क्या लिखा है, वह सबसे छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जो चार नौ और दस से प्रत्येक से विभाजित हो जाए। तो यहाँ पे आपको सिंपल तरीके से कुछ नहीं करना है, आपको पहले तो इनका जो है निकालना पड़ेगा। तो देखिए आप यहाँ पे चार को क्या लिख सकते हैं, दो गुणे दो लिख सकते हैं, है ना, और आपका नौ को तीन गुणे तीन और दस को देखिए दो गुणे पाँच, तो आपको यहाँ पे देखेंगे तो एक सौ अस्सी निकल कर आएगा। और यहाँ पे आप देखिए एक सौ अस्सी आपका एक पाँच पूर्ण वर्ग नहीं बन पा रहा है, तो आपको पाँच गुणा करना है, तो आपका नौ सौ निकल कर आएगा, तो आपको नौ सौ वो संख्या आपका आंसर यहाँ पे हो जाएगा। तो आप यहाँ पे आंसर पूरा कर दीजिएगा कि भाई चार नौ दस प्रत्येक से विभाजित हो जाए वो संख्या आपका नौ सौ है, ठीक। तो इसका देखिए आप यहाँ पे आंसर कर लेंगे तो आपके पूरे पंद्रह के पंद्रह क्वेश्चन का आंसर कंप्लीट होते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो पर।
अब अगर तुम लोगों को वीडियो पसंद आई तो यार लाइक मारो। एम करते हैं दो लाख साठ हज़ार लाइक कंप्लीट तो वैसे ही नहीं होने, लेकिन बोलने में क्या जा रहा है है ना? और अगर तुम लोग नए हो तो।